तो गाइज़ आज मैं समोसे बनाने का रेसिपी लेकर आया हूँ।
से कढ़ाई में ऑयल को गरम कर लेंगे, उसमें
थोड़े से ऑनियन को चॉप कर लिया हूँ, थोड़े से मिर्च को भी चॉप कर लिया हूँ। अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे ऑनियन को।
जब तक ले अच्छी तरह पक ना जाए तब तक ले चलाते रहें ऑनियन को।
एक केजी आलू को मैं आलू को पहले ही कुकर में उबाल लिया हूँ, एक सीटी लगवाकर। मैंने आलू को अच्छी तरह भूंज लिया हूँ। एक किलो मैदा बाज़ार से लेकर आया हूँ। आटा गूंदते हैं ना, उस तरह मैदे को रिफाइन में गूंद लेंगे।
वैसे बादाम को लेकर मैंने उसको भी भूंज लिया हूँ।
नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, क्योंकि कोई तेज खाता है तो कोई कम खाता है। आप देख सकते हैं कि मैंने समोसे बनाकर रख लिया हूँ और उसको रिफाइन में तलने जा रहा हूँ।
समोसे को तलने के लिए मैंने एक कढ़ाई का उपयोग किया हूँ। कढ़ाई को गरम कर लेंगे और ऑयल उसमें अपने हिसाब से डाल देंगे। जब तक ले ऑयल गरम ना हो हो जाए। मैं समोसे को कढ़ाई में डाल दिया हूँ और पंद्रह मिनट के बाद पलटने जा रहा हूँ।
अब समोसे को पलट लेंगे।
इसकी फ्लेम को थोड़ा कम कर देंगे।
अब आप देख सकते हैं कि समोसे में रेड कलर आना शुरू हो गया है।
समोसे अच्छी तरह पक गए हैं, अब मैं इनको पतीले में निकाल लूँगा। तो यह रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताएँ और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.